एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका translation गुरु प्रभात कुमार सिंह <clears throat> और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Junior ट्रांसले English Translation के exercise 126 के सॉल्यूशन को लेकर। तो Friends, इसके बारे में <clears throat> मैंने exercise 125 में भी बतलाया है, है ना। आपने उसे नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप देख सकते हो, ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। इसमें वही है आ, कि जब कोई सब्जेक्ट नहीं हो तो हम देयर का यूज़ करते हैं। तो मैं इसमें ज़्यादा नहीं बताऊंगा, और वो उसके लिए आपको पिछला वीडियो देखना चाहिए। चलिए, एक मंदिर है, there is a temple. मेरे गांव में एक मंदिर है। देखिए स्ट्रक्चर वही रहा, there is a temple, एक मंदिर है का यही है, उसके बाद जो आएगा वो बाद में जाएगा, इन माई विलेज, है ना। एक सेब है, देयर इज एन एप्पल, ये अच्छा प्रैक्टिस है। झोले में एक सेब है, there is an apple in the bag. याद रखेंगे, बैग समझते हैं वो खरीद के लाते हैं, वो झोला समझते हैं सिलाई करते हैं, नहीं नहीं, दोनों ही वही है। वो अंग्रेजी स्टाइल है, ये देसी स्टाइल है। जैसे स्टोव हम लोग समझते हैं कि मिट्टी तेल डाल के जिसमें बनाते हैं, और चूल्हा जो हमारे घर में मिट्टी का होता है, नहीं जी, दोनों स्टोव है, दोनों चूल्हा है। वो उधर से बना तो वो डिज़ाइन का उसको इंग्लिश में कहने लगे। जैसे कोई पूछे आपसे कि भैया नाई की दुकान पे जाते हो, वहाँ पर जो है वो किस चीज़ से तुम्हारी शेविंग की जाती है, दाढ़ी बनाई जाती है, तो भैया उस तरह से है ना, छुरा से। अच्छा, घर में किस चीज़ से बनाते हो, तो रेजर से। भाई साहब दोनों रेजर है, दोनों उस तरह, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, या एक और एग्जाम्पल दे देता हूँ। हाँ भाई, वो जो है, अच्छा जी ये तंदूरी चिकन है, तंदूर में पकाया है, हाँ जी वाह वाह, तंदूर वो वैसा सा हो गया। अच्छा ओवन में पकाया, अच्छा है वो ओवन, भाई साहब ओवन मीन्स तंदूर ही होता है। चलिए तो आगे है, दो गायें हैं, देयर आर टू काउज। मेरे घर में दो गायें हैं, there are two cows in my house या होम, जो भी कहिए। दूध है, है ना, तो इस, इसका हो जाएगा देयर इज़ मिल्क। उसके बाद है ए, इस ग्लास में दूध है, there is milk in this glass. उसके बाद है एक शिक्षक हैं, देयर इज अ टीचर, है ना, वर्ग में एक शिक्षक हैं, there is a teacher in the class. याद रखेंगे हिंदी में शिक्षक हैं, है ना, आदर सूचक वाक्यों में बहुवचन का प्रयोग होता है। फिर है 400 लड़के हैं, देयर आर 400 बॉयज़। हालांकि ये सेंटेंस 400 छात्र होना चाहिए, लेकिन ये हमारे लेखक महोदय शुरू से इसमें लड़के ही लिखते हैं, है ना। मेरे स्कूल में 400 लड़के हैं, there are 400 boys in my school. एक पुस्तकालय है, देयर इज़ अ लाइब्रेरी। मेरे पुस्तक, मेरे स्कूल में एक पुस्तकालय है, there is a library in my school. शांति है, देयर इज़ पीस। देश में शांति है, there is peace in the country. तारे हैं, देयर आर स्टार्स।
आकाश में तारे हैं, there are stars in the sky. दस शिक्षक हैं, देयर आर टेन टीचर्स. मेरे स्कूल में दस शिक्षक हैं, there are ten teachers in my school. Ten नहीं पढ़ेंगे, ten, ten teachers, ten teachers. आगे बढ़ते हैं और अगला है हमारा पानी था, देयर वॉज वाटर। वाटर, इसका उच्चारण सही से पढ़ेंगे, वाटर नहीं, वाटर, वाटर, वाटर। नदी में पानी था, there was water in the river. कुछ फूल थे, देयर वर सम फ्लावर्स। इस बाग में कुछ फूल थे, there were some flowers in this garden. उसके पीछे एक बच्चा है, there is a child behind him या हर, है ना, बिहाइंड। वैसे इसको भी शुद्ध में पढ़ेंगे तो बिहाइंड होगा, लेकिन चलेगा बिहाइंड। राम और श्याम के बीच दोस्ती है, क्या है तो दोस्ती है, इसलिए पहले हो जाएगा देयर इज फ्रेंडशिप और तब हो जाएगा राम श्याम के बीच, तो बिटवीन राम एंड श्याम। सड़क पर एक बिल्ली थी, there was a cat on the road. तो इस प्रकार से टोटल ट्वेंटी सेवन थे इसमें। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। कोई कन्फ्यूज़न हो तो हमें कमेंट करें, मैं रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। साथ में कमेंट कर हमें बताएं हमारे वीडियोज़ आपको कैसे लगते हैं। ये वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, ना पसंद आया हो तो डिसलाइक करें। सबसे ज़रूरी बात, यदि चैनल पर नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में प्रेस कर दें बेल आइकन को, जिससे कि हमारे इसी प्रकार के translation grammar से रिलेटेड जो वीडियोज आएँ वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज आपको ढूंढने में आसानी हो। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।